आज हम pant me pocket लगाएँगे। इसकी लंबाई मैंने पंद्रह इंच ले ली है और चौड़ाई सात इंच। हम नीचे से तीन इंच पर सिलाई लगाते हुए इसकी चारों तरफ़ से सिलाई लगा लेंगे पॉकेट की। थोड़ी गोलाई में मैंने यहाँ से कट कर दिया है। आप चाहें तो चौकोर भी रख सकते हैं। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Sapna Silai Sakhi में। हम आगे वाला पल्ला लेंगे, सीधे हाथ वाला। ऊपर से ढाई इंच छोड़ देंगे हम बेल्ट के लिए, अंदर फोल्ड होगी। उसके बाद ढाई इंच और छोड़ेंगे तो टोटल हमारा पाँच इंच हो गया। अब यहाँ से हम पॉकेट के लिए निशान लगाएँगे छः इंच पर। ये छः इंच बीच वाला हिस्सा, यहाँ हमने पॉकेट रख ली है और पॉकेट के ऊपर भी निशान लगाएँगे छः इंच पर। जैसे मैं कर रही हूँ वैसे ही आप भी करें और निशान के ऊपर ही हम सिलाई चलाएँगे। बहुत अच्छी पॉकेट बनती है ये, बहुत आसान तरीका है। हमारी सिलाई हो गई है। अब कट कर लेंगे हम इसे, इसके कोनों को कट कर लेंगे, पॉकेट के कोनों को कट करेंगे और इसे पलट देंगे। पलट कर इसके ऊपर हम एक सिलाई और चलाएंगे। एक पैर का मार्जिन लेते हुए चलाएं या किनारे पे चलाएं, वो आपकी मर्ज़ी है। मैं थोड़ा सा आधे पैर का ही मार्जिन लूँगी। ऐसे हम इकसार करते हुए इसके ऊपर से सिलाई लगाएंगे। ये सिलाई लग गई हमारी। अभी हम पॉकेट को सीधा करके इसके ऊपर लाएंगे। हो गया। अब इसके ऊपर हम पीछे वाला पल्ला रखेंगे उल्टा करके, जहाँ से हमारी पॉकेट लगी है ऐसे हमें पता चल जाएगा। उस पर हम निशान लगा लेंगे। जहाँ जहाँ हमें सिलाई करनी है, बस पॉकेट हमारी अंदर से सिलेना, उसका ध्यान रखना है। ऐसे हम पार सिलाई लगा देंगे ऊपर से नीचे तक। मैं आपको लगा कर दिखा रही हूँ। जहाँ पे हमारा जोड़ आएगा वहाँ हम डबल सिलाई कर लेंगे। पॉकेट का जहाँ हमारा बंद होता है उस जगह ऐसे। अब हम पूरा सिलाई कर देंगे ऊपर तक, बेल्ट तक। इसको अब हम सीधा कर लेंगे। ये हमारी पॉकेट बन के रेडी हो चुकी है। Thank you for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.